नमस्कार, मैं हूं सुभाष। दोस्तों, आज के एपिसोड में हम अपने घर के पालतू पशुओं के पैरों में बांधने के लिए सुंदर डिजाइनर कुछ इस प्रकार का पायल पेंजन किस तरह से बनाना है वो सीखेंगे। उसे देखा जाए तो पहले भी दो एपिसोड के अंदर हमने single line घुंघरू और Double line घुंघरू का पायल पेंजन किस तरह से बनाना है वो सीखा था। और आपकी काफ़ी कमेंट्स आ रही थी कि सर दो के अलावा तीन, चार, किसी ने पाँच की भी डिमांड की कि 5 line घुंघरू का जो पायल पेंजन किस तरह से बनाना है वो सिखाए। तो आज मैं आपके लिए खास 5 line घुंघरू का पायल पेंजन कैसे डिजाइन करना है, उसको कैसे बनाना है, आसान तरीका है, यूनिक तरीका है, बस ध्यान से देखना है, गौर से सुनना है, वीडियो को आगे जंप करते हुए नहीं देखना है। और जो पहले दो एपिसोड बने हुए उनकी लिंक ऊपर राइट कॉर्नर में और नीचे डिस्क्रिप्शन दोनों जगह दे रखी है, आप जाकर देख सकते हो, बढ़िया से सीख सकते हो। तो चलिए एपिसोड में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसकी बुनाई किस तरह से करनी है। दोस्तों, एपिसोड में आगे बढ़े उससे पहले सामान और उसके साइज के बारे में समझ लेते हैं। तो यहाँ एक बात विशेष ध्यान देकर सुनिए, हमें टोटल 20 पीस की आवश्यकता पड़ेगी, 20 पीस, 20 पीस। तो आप देख सकते हो 20 पीस को हमने अलग-अलग साइज में डिवाइड किया है, बांटा हुआ है। तो आप समझ लीजिए, जैसे आप ऊपर से देख सकते हो ये जितने भी पीस है ये 3 एम एम मोटाई के रेशम की रस्सी के। यहाँ एक बात बताना चाहूँगा, रेशम के अलावा भी बहुत सारी रस्सी आती है जिसके आप इस्तेमाल कर सकते हो। कलर का भी कोई इशू नहीं, अगर सिंगल कलर भी मिल जाता है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हो। ये मेरा अपना सिखाने का तरीका है जिसके अंदर क्या होता है, जो भी हम गठाने लगाते हैं या फिर जो भी बुनाई होती है वो आपको बढ़िया से समझ में आ जाए, इसलिए मैं दो कलर का इस्तेमाल कर रहा हूँ। अब यहाँ डिवाइड किस तरह से किया है वो देख लीजिए। जैसे लाल कलर की रस्सी है, इसका ऊपर देख सकते हो ये टोटल 8 पीस है और हर एक पीस की लंबाई है 2 फीट। उसी तरह से नीले रस्सी के ये भी टोटल 9 पीस है, हर एक पीस की लंबाई है 2 फीट। और नीचे देखिए 1, 2 और ये 3, ये 3 पीस अलग-अलग रस्सियों के हैं, हर एक पीस की लंबाई है 5 फीट। तो आप गिन सकते हो 8 और 9 हो गए 17 और 17 और 3 हो गए 20। तो टोटल हमें 20 पीस की आवश्यकता पड़ेगी। रस्सी के बारे में आपको क्लियर हो गया होगा। उसी तरह से हमें चाहिए घुंघरू। अब मार्केट में इस टाइप के ब्रास के, पीतल के घुंघरू भी अवेलेबल है। और इसके अगर ऑप्शन की बात करें तो ये देखिए लोहे के घुंघरू है, ये भी अच्छे होते हैं। तो आपको सामान के बारे में क्लियर हो गया होगा। तो चलिए अब एपिसोड में आगे बढ़ते और देखते हैं सुंदर डिजाइन करके पेंजन किस तरह से बनाना है। सबसे पहले 2 फीट लंबाई के टोटल 17 पीस को इस तरह से बराबर पकड़ लेना है। ये पकड़ने के साथ साथ अपने पास जो 5 फीट लंबाई के 3 पीस थे तो 5 में से लगभग 1.5 फीट की रस्सी अलग छोड़ते हुए उन तीनों पीस को इनके साथ पकड़ लेना है, जैसे मैंने पकड़ी हुई है। यहाँ तक आपके समझ में आ गया होगा। अब क्या करना है, जो लंबी रस्सी है उनमें से किसी भी एक रस्सी से यहाँ मुदन गठान लगाकर जितने भी पीस है, टोटल 20 पीस है, इनको पैक कर देना है। मुदन गठान कैसे लगानी इसके पहले हमने बहुत बार सीखा है, फिर भी एक बार देख लीजिए। तो करना क्या है, रस्सी उठाई, उंगली सामने रखी, उसमें से एक बार, दो, ये तीन और चौथी बार में क्या करना है, जैसे मेरी उंगली इसके अंदर से गई हुई इस रस्सी को इसके अंदर डाल देना है और आगे निकाल देना है। ठीक है, तो ये रस्सी आगे आ गई है, उंगली हटा देनी और मुदन गठान को धीरे धीरे यहाँ से ऐसे एक एक करके सेट करना है और टाइट कर देना है। देखिए, ठीक है, ये हो गई मुदन गठान बढ़िया से। अब हम क्या करेंगे, मुदन गठान को बढ़िया से पैक करेंगे। उसी के साथ ये जो हिस्से आगे पीछे इनको ऐसे खींचकर बराबर कर लेंगे। देख सकते हैं मुदन गठान और जितनी रस्सियाँ आगे पीछे थी सबको हमने बढ़िया से सेट कर दिया है। अब बढ़ते आगे और यहाँ लगाते और एक सुंदर डिजाइनर गठान। उसके लिए क्या करना है, सबसे पहले रस्सियों को ऐसे अलग कर देना है। लाल रस्सी इस तरफ, नीली रस्सी सामने तरफ। अब यहाँ पकड़ने का तरीका ध्यान देकर देखिए, अपना जो अंगूठा है इसके ऊपर तीन रस्सियाँ पकड़ लेनी ऐसे। तीन रस्सियाँ पकड़ने के बाद जो पीछे वाली रस्सी ये वाली, क्योंकि ये तरीका हमने पहले भी सीखा हुआ है बहुत सारे एपिसोड के अंदर, फिर भी रिमाइंडर के तौर पे एक बार दोबारा सीख लीजिए। सबसे पीछे वाली रस्सी अगले दो रस्सी के ऊपर से और अंगूठे के साथ यहाँ पकड़ लेनी है। ध्यान से देखिए, ये पकड़ लिया, फिर आगे से एक रस्सी पीछे ली ऐसे, फिर पीछे वाली दो के ऊपर से आगे पकड़ ली। इसी सीक्वेंस को जारी रखते हुए आगे से एक रस्सी पीछे लेनी है, पीछे वाली दो के ऊपर से अंगूठे के साथ पकड़ लेनी है। तो इसको फटाफट ऐसे कर लेते हैं। देखिए, तो देखिए दोस्तों, रस्सी को लॉक करते हुए हम यहाँ तक पहुंच गए। यहाँ बची आखिरी दो रस्सी, इनको कैसे करना है, पीछे वाली रस्सी अगले दो रस्सी के ऊपर से डालनी है, पर यहाँ सिंगल रस्सी बची हुई है। तो करना क्या है, पीछे वाली रस्सी इसके ऊपर से और इसके आगे कौन सी रस्सी होगी जिससे हमने शुरुआत की थी, ये वाली, देखिए ये वाली रस्सी। तो इसको उठाना है और इसके ऊपर से और इसके ऊपर से डालते हुए आगे निकल देना है। देखिए ये हो गया। अब बची सिंगल रस्सी, इसके सामने दो रस्सी कौन सी, एक तो ये हो गई और एक ये हो गई, ऐसी एक ये एक ये। तो इसके बीच में जो गैप बना है इसके बीच में ये रस्सी डालनी और बाहर खींच देना है। तो आप देख सकते हो सभी रस्सियाँ बढ़िया से सेट हो चुकी है। अब इसको धीरे धीरे खींच के हल्का हल्का टाइट करना है, ज़्यादा टाइट नहीं करना है क्योंकि अभी गठान पूरी नहीं बनी है। गठान को हल्का टाइट करने के बाद अब देखते हैं अगली स्टेप, जिसमें क्या करना है, जैसे हम शुरुआत में तीन रस्सियाँ अंगूठे के ऊपर पकड़ रहे थे और पिछली रस्सी अगले दो रस्सी के ऊपर से ले जा रहे थे, अब क्या करना है, ऊपर से नहीं अगले दो रस्सी के नीचे से ले जाना है और इसी रस्सी का सामने वाला मुंह पकड़ते हुए ये दो रस्सी में से जो सामने वाली रस्सी ये वाली, इसके साइड में देखिए यहाँ एक गैप होगा, ये जैसे हमने पॉइंटर डाला है। तो यहाँ से क्या करना है, इस रस्सी का सामने वाला मुंह यहाँ से डालना है और आगे तरफ निकल देना है। देखिए ये आगे आ गया, ज़्यादा टाइट नहीं करना है, हल्का ढीला ही छोड़ना है उसको ऐसे, ठीक है। एक हो गया। फिर सामने से एक हिस्सा पीछे लेना है, पीछे लिया तो पीछे वाला हिस्सा अगले दो रस्सी के नीचे तरफ से ले जाना है। आप नीचे से ध्यान रखना है, नीचे से ले जाने के बाद जो दो रस्सी है ये, इनमें से जो सामने रस्सी है इसके साइड से यहाँ गैप बनेगा, देखिए यहाँ से, तो इस गैप में से आगे निकल देना है। इस रस्सी का सामने वाला हिस्सा पकड़ लिया और इसको आगे निकाल दिया ये।
आपके समझ में आ गया होगा। हल्का घुमाया, ये दो रस्सी आगे से और एक रस्सी पीछे ली, लेने के बाद पीछे वाली रस्सी अगले दो रस्सी के नीचे से और नीचे से लेते समय जो ये रस्सी है सा-, सामने वाली, इसके साइड से यहाँ गैप बनाइए यहाँ, और इसके अंदर से डालते हुए आगे निकाल देना है ये, ठीक है। बहुत आसान तरीका दोस्तों। इसी तरीके से हम क्या करेंगे, जितनी भी रस्सी है सबको दो के नीचे से लेते हुए आगे निकालते चलेंगे। सबसे आखिरी जब दो रस्सी बचेंगी उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कैसे निकालना है। तो देख सकते हो दोस्तों लगभग सभी हिस्से बाहर आ चुके हैं, आखिरी के दो हिस्से बचे हुए। अब इसको कैसे निकालना है ध्यान से देखिए। तो इनमें क्या करना है, जैसे पीछे वाली रस्सी ये वाली, इसके आगे दो रस्सी कौन सी होगी, एक तो ये होगी जो सिंगल बची हुई, और एक दूसरी कौन सी होगी जो ऊपर से आ रही है ये वाली, ये देखिए ये वाली रस्सी। तो ये दो रस्सियाँ इसके आगे है। तो करना क्या है, इन दोनों के नीचे डालना है ऐसे। तो इसको बड़ा कर दीजिए जिससे आपको समझने में आसान हो जाएगी। इसके नीचे डाल दिया और अपनी क्या थी जो ये रस्सी इसके साइड से आगे निकाल देना है। देखिए यहाँ साइड से मैंने आगे निकाल दिया ये। अब बची सिंगल रस्सी, तो इसके आगे दो रस्सी कौन सी होगी, एक तो ये बाहर निकली ये और एक इसके आगे तरफ से ये। तो इन दोनों के नीचे से, तो इन दोनों के नीचे से ऐसे डाल दी यहाँ से, और जो इस सामने रस्सी एक नंबर वाली इसके साइड से यहाँ से डालनी और आगे निकाल देनी ये। अब सबको धीरे धीरे ऐसे सेट कर लेते हैं जिससे आपको और भी समझ में आ जाएगा। देखिए ये हो गई सेट। ये देखिए जो भी ढीले रस्सी है इसको आगे खींचकर टाइट कर देना है ये। अब रस्सियाँ ज़्यादा हो गई है और रस्सी की जो साइज है वो पतली, इसलिए हो सकता है आपको समझने में दिक्कत हो, कोई बात नहीं। इसके और एक एपिसोड के अंदर हमने सीखा हुआ है सेम, तो हो सके तो आप उस एपिसोड को भी देख लीजिए जिसकी लिंक मैंने ऊपर आईबॉल में और नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। या फिर इसको बढ़िया से अगर आपने देखा होगा तो कोई बड़ी बात नहीं, आप एक ही बार में समझ जा सकते हो। अब इसको करना है टाइट, तो टाइट करने के लिए क्या करना है, सबसे पहले ऊपर के हिस्से ऐसे खींच के नीचे कर लेनी है ऐसे, ये सभी हिस्सों को ऐसे नीचे कर लेना है, जिससे क्या होगा गठन बढ़िया से टाइट हो जाएगी। ये ऊपर के सभी हिस्से हमने टाइट कर दिए हैं, आप देख सकते हो। अब ये हिस्से बड़े हो गए, इनको कहाँ से टाइट करना है, सामने से ये रस्सियाँ खींचनी ऐसी एक एक करके, और जो हिस्से ढीले वो सभी टाइट होते चलेंगे। देखिए ऐसे। तो लीजिए दोस्तों, बहुत ही सुंदर तरीके से हमने गठान को सेट कर दिया है और गठान सेट होने के बाद कुछ इस टाइप से दिखाई देती है। अब बढ़ते आगे और देखते हैं इसके बीच में घुंघरू कैसे सेट करना है। उससे पहले क्या करना है, रस्सी को कलर के हिसाब से अलग कर देना है, जैसे मैंने किया है। ठीक है, नीली रस्सी मैंने हाथ में पकड़ ली, चाहे आप कोई भी पकड़ सकते हो। ये पकड़ लिया हाथ में, इसको बढ़िया से यहाँ सेट कर देना है। सेट होने के बाद अब ध्यान देकर देखना है, गौर से सुनना है, वीडियो को स्किप नहीं करना है। तो हमें क्या करना है, जैसे ऊपर नीली रस्सी नीचे लाल रस्सी, तो इन दोनों को आपस में क्रॉस करना है। क्रॉस करते हुए लाल नीचे उसको ऊपर लेना है और नीली को पीछे भेज देना है। तो करना कैसे, सबसे पहले नीली को साइड करना है, एक लाल को ऊपर पकड़ लेना है। ठीक है, और एक नीली साइड हो जाएगी, पीछे से सीक्वेंस वाइज लाल को ऊपर पकड़ना है एक साइड में, और ऐसे करते करते जितनी भी रस्सियाँ है सबको ऊपर तरफ पकड़ लेना है ऐसे। देखिए इसके बीच में अगर कुछ ट्विस्ट है तो उसको भी आप सेट कर सकते हो ऐसे। ये देखिए, ये ऊपर पकड़ ली, फिर एक ये ऊपर पकड़ ली, ऐसे साइड में ऊपर, साइड में और ये ऊपर। तो आप देख सकते हैं नीली रस्सी ऊपर थी वो पीछे तरफ चली गई और पीछे से लाल रस्सी ऊपर तरफ आ गई। ऐसे भी देख सकते हो। देखिए आपस में ये क्रॉस हो चुका है यहाँ। ये होने के बाद अब जो पीछे रस्सी है नीली रस्सी, इसकी सबसे बाहर की रस्सी उठानी, ये वाली सबसे बाहर की रस्सी, और ये दोनों के बीच में डालना है और कहाँ लेके आना है, इधर दूसरी तरफ लेके आ जाना है इसके बीच में से। ठीक है, ये ऐसे आ गई। ये आने के बाद सेम पहले जैसा ही, पहले इसको बढ़िया से सेट कर लेते ऐसे खींच के। अब सेम पहले जैसा लाल को साइड किया, एक नीली को ऊपर पकड़ लिया, लाल साइड एक नीली ऊपर। इसी तरह से सभी नीले रस्सी को ऊपर तरफ ले जाना है और लाल को पीछे तरफ भेज देना है। ठीक है, और जो हाथ में पकड़ी इसको भी इसके ऊपर रख दीजिए। दोबारा एक बार इसको बढ़िया से ऐसे सेट कर देना है खींच खींच के। ये आप देख सकते हो सभी रस्सियाँ सेट हो चुकी हैं। अब पहले जैसा जो पीछे वाली रस्सी लाल रस्सी, इसकी सबसे बाहर की रस्सी कौन सी है, ये वाली, इसको लेना है और दूसरी तरफ निकाल लेना है। ठीक है दोस्तों, और जो रस्सी हम बीच में से निकाल रहे हैं ये वाली, इसी के बीच में हम सेट करेंगे घुंघरू। तो अब लेते हैं घुंघरू, उसको सेट कैसे करना है देख लेते हैं। तो इसको पहले इस टाइप से रख लेते हैं। ठीक है, ये रख दिया। ये रखने के बाद अब लेने घुंघरू। तो आज मैं आपको ये नॉर्मल घुंघरू सेट करके दिखाऊंगा। मेरे पास पीतल के घुंघरू कम है इसलिए मैं इसको सेट कर रहा हूँ। आपके पास अगर पीतल के घुंघरू है या फिर आपको मार्केट में मिल रहे हैं तो उसका अवश्य इस्तेमाल कीजिए। ठीक है, तो हम टोटल घुंघरू की 5 line बनाएंगे। तो हम इसके अंदर 5 घुंघरू को सेट कर देते हैं। 2 3 ये 4 और ये 5। ठीक है दोस्तों, ये डाल दिए। तो यहाँ क्या करना है, जैसे जोड़ी है, ठीक है, यहाँ एक घुंघरू सेट कर दिया, ये जो जोड़ी इसको खाली छोड़ दिया, ठीक है, ये वाली को, फिर यहाँ सेट किया, इसको खाली छोड़ दिया, ऐसे सेट करना है। तो एक के आड़े एक घुंघरू सेट करना है, जिससे क्या होगा, उनके बीच में जो गैप होगा वो बढ़िया से मेंटेन होगा। इसको उठा कर रख दिया, एक घुंघरू आगे लिया, ठीक है, ध्यान से देखिए, इसके बीच में से निकाल दिया, यहाँ ये निकाल दिया, फिर ये जोड़ी खाली छोड़ दी, इस गैप में फिर एक घुंघरू डाल देना है, ऐसे सीक्वेंस वाइज करना है। ठीक है, ये इसलिए तो पॉइंटर लगा के देख देते हैं, ये यहाँ ले लिया, फिर एक गैप खाली छोड़ दिया, फिर यहाँ से घुंघरू डाल देना है। ये आपके समझ में तो आ गया होगा, काफ़ी आसान है समझने में। ये फिर एक यहाँ छोड़ दिया, ये यहाँ घुंघरू ले लिया, फिर एक गैप छोड़ दिया और सबसे आखिरी वाले गैप में पांचवा घुंघरू सेट कर दे ऐसे, ठीक है। तो ये पांच घुंघरू इसके अंदर आ गए। इसको यहाँ सेट कर दीजिए ऐसे, पॉइंटर साइड कर देना है। इसको उठाना यहाँ से और जितनी भी रस्सी आती है सबको एक एक, एक साथ पकड़ना है ऐसे, ठीक है। ये देखिए, एक घुंघरू ऊपर तरफ कर देना है। अब दोबारा क्या करना है, सेम क्रॉस करना है। नीले को एक साइड कर दी, एक लाल उठाई, एक साइड, एक लाल ऐसे उठाई, एक साइड कर दी, एक लाल यहाँ से उठाई, ठीक है, एक फिर साइड कर दी यहाँ, एक लाल, ऐसे सीक्वेंस वाइज सभी लाल रस्सियों को ऊपर तरफ लेकर आ जाना है। ये ये ऊपर, ठीक है। जो हाथ में लाल पकड़ी इसको भी इसके ऊपर रखते हुए ऊपर लेके आइए, सभी रस्सियों को पीछे तरफ खींचते हुए ऐसे सेट कर दीजिए, ठीक है। ये आ गई इधर, ये आ गई इस तरफ। तो आप देख सकते हो पांचों घुंघरू बहुत ही सुंदर तरीके से इसके अंदर सेट हो चुके हैं। और पहले जैसे है जो नीली रस्सी पीछे वाली, इसका जो बाहर की रस्सी इसको इसके अंदर डाल देना है और दूसरे तरफ लेकर आ जाना है यह, ठीक है। फिर सभी रस्सियों को एक साथ दोबारा पकड़ लीजिए, तो आपको समझ में आ जाएगा ये रस्सी किस टाइप से सेट हो चुकी है यहाँ। और एक बार देख लीजिए, एक लाइन तो सेट हो गई, अब दोबारा सेट करना है। कैसे, लाल रस्सी को साइड में, एक नीली ऊपर, लाल साइड में एक नीली ऊपर, इसी तरह से जितनी भी रस्सियाँ हैं सबको ऐसे क्रॉस कर देना है। ये होने के बाद अब जो पीछे वाली लाल रस्सी है, सबसे बाहर की लाल रस्सी, ये वाली लाल रस्सी, इसको अंदर डाल दीजिए इसके बीच में से और यहाँ साइड में निकाल दीजिए, ठीक है। ये हो गया साइड में, ये हो गई पीछे। अब जो रस्सी साइड में आई है इसके बीच में सेट करने हैं घुंघरू, इसके बीच में। तो दोबारा पांच घुंघरू लेते हैं, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। ये पांच लेने के बाद सेम पहले जैसा ही जो बीच के गैप है इसके साइड के, इसके बीच बीच में जाकर एक एक घुंघरू को सेट कर देना है। देखिए एक यहाँ हो गया सेट, उसके बाद एक गैप को छोड़ दिया, दूसरे के नीचे ले गया। देखिए सभी घुंघरू हमने सेट कर दिया। उसको यहाँ से उठा लीजिए और बढ़िया से हाथ में पकड़ना है मजबूती के साथ और खींचकर टाइट कर देना है ऐसे, ठीक है। ये हो गया टाइट। दोबारा सेम पहले जैसा ही एक नीली साइड में लाल ऊपर, नीली साइड में लाल ऊपर।
और जो हाथ में लाल पकड़ी इसको भी इसके साथ पकड़ लीजिए। धीरे धीरे सभी रस्सियों को टाइट कर देना ऐसे। और जो नीले में से सबसे बाहर की रस्सी ये वाली, इसको इसके बीच में पकड़ते हुए दूसरे तरफ लेकर आ जाइए। ठीक है, ये हो गई दूसरी लाइन सेट। अगर इसका पीछे वाला हिस्सा देखना चाहते हो, देखिए कुछ इस टाइप से ये पीछे तरफ से बनते हुए जा रही है। काफ़ी सुंदर और एक मजबूत तरीका दोस्तों इसको बनाने का। तो चलिए, आशा करता हूँ कि आपको ये तरीका समझ में आ गया होगा। दो लाइन हमने सेट करके देख लिए। इसी तरह से और कितनी लाइन हमें सेट करनी है वो साइज़ के हिसाब से देख लेंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों घुंघरू सेट हो चुके हैं। हमने टोटल 50 घुंघरू इसके ऊपर सेट करके देखे। ऊपर तरफ से देखिए कितना सुंदर तरीके से लग रहा है। उसी तरह से बुनाई की बात करें तो बुनाई का तरीका काफ़ी सुंदर है, यूनिक तरीका है। आप भी इसी तरह से बना सकते हो। अब क्या करना है, जैसे हमने शुरुआत में गठान लगाई थी, ये गठान कैसे लगानी बिल्कुल बारीकियों के साथ मैंने आपको समझाया हुआ है, आपके समझ में आ भी गई होगी। और जिनके समझ में नहीं आई वो वीडियो को रिपीट करके देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। तो सेम गठान यहाँ लगाते, उससे पहले हमने क्या किया, नॉर्मल धागे से बांध दिया, जिससे क्या होगा गठान लगाने में हमें आसानी हो जाएगी। जब गठान पूरी हो जाएगी तो इस धागे को खोलकर हम गठान को बढ़िया से टाइट कर देंगे। तो चलिए समय की बचत के लिए हम गठान को एक बार लगा लेते हैं, उसके बाद देखेंगे आगे क्या करना है। तो लीजिए दोस्तों, आखिरी गठान लगने के साथ साथ पायल की बुनाई यहाँ पूरी हो जाती है। आप देख सकते हैं दोनों तरफ हमने बहुत ही सुंदर तरीके से गठान भी लगा दी और जो लंबी रस्सी हमने छोड़ी थी दोनों तरफ तीन तीन रस्सियां, उनको आपस में ट्विस्ट करके इस टाइप की रस्सी बना दी। यह एक बात बताना चाहूंगा, आप देख सकते हो ये जो डिजाइनर गठान है ये लगाना थोड़ा मुश्किल पड़ता है। अगर आप कोशिश करो तो हो जाएगा, पर जिससे नहीं हो पाता है, नहीं लग पाती है, तो उनको क्या करना है, जैसे हमने पहले मुदन गठान लगाई थी, सेम मुदन गठान आपने यहाँ तीन लगानी है, क्योंकि आपके पास तीन रस्सियां है, दो लाल एक नीली। तो पहले लाल से लगानी है, उसके बीच में नीली और उसके बाद लाल, तो ये कलर कॉम्बिनेशन भी बन जाएगा। और मुदन गठान से भी ये पायल बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही मजबूत टाइप की बन जाती है, और उनके लिए जिनको ये गठान लगाना नहीं आ रहा है। तो चलिए एक बार मैं आपको चारों तरफ से दिखाना चाहूंगा। ऊपर तरफ देख लीजिए, मैंने आपको पहले बताया था टोटल 50 घुंघरू है और एक कंफर्टेबल है। पीछे तरफ से अगर देखना चाहोगे तो देखिए पीछे भी काफी मुलायम टाइप की बनी हुई, कहीं भी चुभन गढ़न नहीं है, तो जो जानवर को आप बांधोगे उनको भी एकदम कंफर्टेबल फील होगा। तो काफी आसान तरीका है, यूनिक तरीका है, आप भी इसी तरह से बना सकते हो। सबसे पहले मेरे साथ आखिर तक बने रहने के लिए सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों आज हमने घुंघरू की 5 line का पैंजन सीखा। आपको ये पैंजन, पैंजण बनाने का तरीका, बुनाई का तरीका कैसे लगा कमेंट्स में जरूर लिखिए। वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर आगे भी इसी तरह की और भी इंटरेस्टिंग रोप टेक्निक सीखने के लिए, देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाकर ऑल पे जरूर क्लिक कीजिए, जिससे क्या होगा, जैसे मैं नेक्स्ट एपिसोड अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको समय पे मिलता रहे। हम जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में इसी तरह की और एक इंटरेस्टिंग रोप टेक्निक के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए और मेरे साथ बोलिए जय जवान जय किसान।